हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel PROGRAMMINGWITHVISHAL। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में फाइनली हम डिस्कस करने वाले हैं जो हमारी eCommerce की सीरीज थी कोर PHP के अंदर, उसमें किस तरीके से हम लोग size और color के ऑप्शंस को ऐड कर सकते हैं। तो बहुत टाइम से फ्रेंड्स आप लोगों के क्वेश्चन भी आ रहे थे और मैं भी आप लोगों को बार-बार बोल रहा था कि मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए, क्योंकि क्या होता है कि आप लोग जब किसी वीडियो के लिए रिक्वेस्ट करते हैं कि ये बनाओ, पर उससे पहले मुझे और भी बहुत चीज़ें देखनी पड़ती हैं, क्योंकि आप एक पर्टिकुलर टॉपिक के लिए बोलते हैं, पर अगर मैं यूट्यूब पे मेरे सब्सक्राइबर्स की बात करूं तो सब लोग अलग-अलग टेक्नोलॉजी, अलग-अलग टॉपिक्स के लिए यहाँ पे आते हैं। तो इसी के लिए कई बार चीज़ों में हो जा, हमारा जो है यहाँ पे टाइम लग जाता है, जिस वजह से कभी-कभी थोड़ा डिले हो जाता है। Size में मैंने आपको color और size की अगर मैं बात करूं तो मैंने आपको बोला था कि ये एक पूरा अलग टॉपिक होने वाला है। पहले मैंने सोचा था कि एक ही डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा जो काफी बड़ा हो जाएगा, फिर मुझे लगा कि चलो इसको एक काम करते हैं, पार्ट्स में ही हम लोग लेके आते हैं। क्या-क्या करेंगे हम, मैं एक बार आपको पहले बता देता हूं और उसके बाद हम लोग हमारा जो आज का काम है वो स्टार्ट करते हैं। तो एडमिन पैनल ओपन कर लेते हैं। सबसे पहला काम हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, एडमिन पैनल में हम लोग दो मास्टर बनाएंगे, एक size के लिए और एक color के लिए। सेपरेट टेबल बनेगी, सब कुछ अलग तरीके से उसका रहेगा। उसके बाद जब आप प्रोडक्ट को ऐड करते हैं या एडिट करते हैं, वो टाइम पे हम लोगों को सेट लेना पड़ेगा एक पूरा, कि अभी क्या होता है कि जब आप प्रोडक्ट को ऐड करते हैं तो आपका प्राइस क्वांटिटी ऐड होता है, एमआरपी, प्राइस, क्वांटिटी, ये सब ऐड होता है। अब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा कि ये जो आपका एमआरपी, प्राइस और क्वांटिटी है, ये प्लस color और size, ये पूरे का पूरा जो रहेगा आपका एक अलग जगह से ऐड होगा। इसी पेज में एक अलग सेक्शन बनाएंगे। जैसे आप ऐड इमेज पे क्लिक करते हैं तो मल्टीपल इमेजेस आती है, इस तरीके से हमें एक ऐड का बटन देना पड़ेगा जहां से आप एक प्रोडक्ट के करस्पॉन्डेंस मल्टीपल चीजों को अपलोड कर सकते हैं, मल्टीपल size और color के बेस पे। अब एक चीज और देखनी पड़ेगी हमें यहाँ पे कि इंपॉर्टेंट चीज, जब आपको मल्टीपल एट्रीब्यूट्स डालने होते हैं तो खाली इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आप यहाँ डाल देंगे, वो color और size के एट्रीब्यूट डालने के बाद आपकी पूरी की पूरी वेबसाइट में बहुत सारे चेंजेस होंगे। देखिए, अभी तक जब आप किसी प्रोडक्ट को ऐड टू कार्ट करते थे तो हम क्या करते थे, उस प्रोडक्ट का प्रोडक्ट आईडी डेटाबेस में डाल लेते थे और हमारा जो सेशन होता था वहां डाल लेते थे, और जब ऑर्डर प्लेस होता था वो टाइम पे भी हम प्रोडक्ट की टेबल में उसकी आईडी डाल देते थे। पर अब समझिए कैसा होगा, अब आपका प्रोडक्ट आईडी तो जाएगा ही जाएगा, साथ ही साथ प्रोडक्ट आईडी के उसके एट्रीब्यूट का आईडी भी जाएगा कि आपने किस color और size के वेरिएशन के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट को ऐड टू कार्ट पे डाला है। वही चीज आपकी जब चेकआउट का पेज आएगा वहां पे भी जाएगी, वही चीज जब आप फाइनल ऑर्डर प्लेस करेंगे तो आपका जो पैनल बनेगा, एडमिन का पैनल बनेगा, वो हर जगह पे वो सारी चीजें अपलोड होंगी।
तो color और size की जब हम बात करते हैं तो खाली वो ये नहीं है कि एडमिन पे ऐड करना है, उसके अलावा भी बहुत सारी जगह पे हमें उसके जो चेंजेस हैं वो करने पड़ेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पे मास्टर की जरूरत पड़ेगी, तो सबसे पहले मैं एक तो मास्टर यहाँ पे बना लेता हूँ। कोई भी एग्जिस्टिंग टेबल में यूज कर सकता हूं। लेट से मेरे पास कैटेगरी वाला है, इसी कैटेगरी की टेबल की हम लोग एक रेप्लिका यहाँ पे बना लेते हैं, क्योंकि इसी तरीके की जो टेबल है वो हमारी यहाँ पे बेसिकली बनने वाली है। तो मैं इसको कॉपी कर देता हूं, खाली स्ट्रक्चर कॉपी कर लेता हूं इसका और बोल देता हूं color अंडरस्कोर मास्टर। खाली स्ट्रक्चर लिया मैंने, गो कर दिया। सेम टू सेम मुझे size के लिए भी चाहिए होगा, तो मैं एक और ले लेता हूं यहाँ पे size मास्टर। चलिए जी, दो टेबल क्रिएट हो गई है हमारी, देख लेते हैं हुई कि नहीं हुई है। बिल्कुल हो गई है, एक color मास्टर हो गई है और एक size मास्टर हो गई है। अब ये कैटेगरी को मैं चेंज कर देता हूं यहाँ पे color के साथ। तो कैटेगरी को हम लोग चेंज कर देते हैं color के साथ, और यहाँ पे भी कैटेगरी को चेंज कर देते हैं size के साथ, इस तरीके से। एक चीज मैं फ्रेंड्स और करने वाला हूं यहाँ पे कि क्योंकि बहुत सारे लोग ये स्क्रिप्ट्स को ऑलरेडी डाउनलोड कर चुके हैं, तो अगर आपको अपने वेबसाइट में चेंजेस करने होंगे तो मैं Source कोड में आपको अलग से जो हमारा अपडेटेड कोड है उसे आज की डेट से दे दूंगा। जो भी हमारी आज की डेट रहेगी आगे भी रहेगी। जैसे आज की डेट हमारी 5 तारीख है, 5, अ, जुलाई है, तो मैं एक फोल्डर बना के रख दूंगा। मैं इनफैक्ट एक काम करता हूं, अभी बना के रख देता हूं, जिससे आप लोगों के लिए थोड़ा ईजी रहेगा यहाँ पे। तो मेन Source कोड के अंदर ही मैं एक फोल्डर बना ले रहा हूं zero five zero seven two one. इसके अंदर मैं खाली वही फाइल डालने वाला हूं जो फाइल का हमने आज यूज किया है। या एक काम करते हैं, थोड़ा और इजी हो जाएगा, मैं पार्ट्स वाइज ही डाल देता हूं। हमारा जो पार्ट है आज वो 35 है, तो मैं इसको ये पार्ट 35 पता नहीं क्यों पहले से पड़ा है, मैं इसे हटा देता हूं। तो मैं यहाँ पे पार्ट 35 अंडरस्कोर फाइल्स कर देता हूं। इनफैक्ट थोड़ा इजी रहेगा आपके लिए। इस फोल्डर में मैं सारी चीजें डाल दूंगा। एक तो ये जो दो मैंने टेबल क्रिएट करी है इनकी क्वेरी डाल दूंगा, और जो फाइल्स में अपडेट हो रहा है वो डाल दूंगा। फिलहाल आज जो हम लोग ये size और कैटेगरी मास्टर का ही डिस्कस करेंगे, वो कोड मैं आपको एडमिन का फोल्डर बना के उसमें डाल दूंगा। अब एडमिन पैनल पे हमें एक सेक्शन बनाना पड़ेगा जहां से हम लोग हमारा size और color को ऐड करेंगे। वो बहुत ही सिंपल काम है, कैटेगरी वाला जो सेक्शन है उसी का रेप्लिका मार दूंगा मैं, तो काम अपने लिए हो जाएगा बिल्कुल ईजी। एडमिन पे चलेंगे और कुछ इमेजेस पड़ी हैं, मैं इन्हें हटा देता हूं। कैटेगरी में चलते हैं, नेम से सॉर्ट कर लेते हैं, और एक तो चाहिए हमें मैनेज कैटेगरी, मैनेज कैटेगरी ये रहा, और एक चाहिए मुझे कैटेगरी ये रहा। इन दोनों को मैं कॉपी करता हूं और पेस्ट कर देता हूं। इसको मैं कर देता हूं color और इसको मैं कर देता हूं मैनेज color.
चलिए फिर color को कॉपी करते हैं। अब इसको मैं कर देता हूं size और इसको कर देते हैं मैनेज size. बेसिकली दो मास्टर बनाने हैं हमें यहाँ पे, और कुछ नहीं है। सारी फाइल्स ओपन कर लेते हैं color की और मैनेज size, मैनेज color और size कहाँ गया, size. इन सबको लेके अपने जो एडिटर है वहां डाल देते हैं। जो एडिटर आपको यूज करना है आप कर सकते हैं, जो आपको कंफर्टेबल लगे जिसमें वो आप यूज करिए। चलिए color में आते हैं सबसे पहले। तो जहां जहां टेबल का नाम है खाली बस उसे चेंज कर देते हैं। तो मैं इनफैक्ट एक काम करता हूं, इसे कंट्रोल सी कंट्रोल एफ और ये color का है तो color अंडरस्कोर मास्टर कर देते हैं हम हमारी टेबल को। रिप्लेस रिप्लेस रिप्लेस, ज्यादा हो गया replace. Colour master actually table को करना था और select star from colour master इसको कर देते हैं color. अब बाकी मैं खुद ही कर लेता हूं, पता चले कुछ और ही हम चेंज कर दें। color और ऐड color कर देते हैं, इसे color मास्टर कर देते हैं। यहां से हमने बोला ऐड color, जब ऐड color पे जाएंगे तो मैनेज color पे जाएंगे, नीचे आ जाते हैं, कैटेगरी को मैं कर देता हूं color और यहां पे इसको भी कर देता हूं color, और जो इसका हाइपर लिंक है इससे हम लोग कर देते हैं, ये तो अच्छा एडिट का ही पेज है, स्टेटस का पेज है, इसे कर देते हैं मैनेज color, C O L O R। चलिए जी, बाकी तो मुझे नहीं लगता कहीं चेंज करना पड़ेगा। अब इधर चलते हैं, यहाँ पे टेबल का नाम दे डाल देते हैं, इसको मैं कर देता हूँ color, इसको भी ओ एल ओ आर और इसको भी color और इस वाले को भी color. चलिए इतनी जगह color चेंज हो गया। टेबल का नाम है कैटेगरी मास्टर, इसको चेंज कर देते हैं और इसको कर देते हैं colour, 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 colour already इधर भी चेंज कर देते हैं। और क्या पड़ेगा, कैटेगरी टेबल का नाम, इसको color और इसको color, ये हो गया color और ये भी हो गया color और ये हो गया हमारा टेबल का नाम और ये हो गया हमारा पेज का नाम। color ही है, बिल्कुल ठीक है। नीचे आ जाते हैं एक बार और नीचे भी एक जगह खाली हमें चेंज करना पड़ेगा नाम color. इनफैक्ट मैं अभी color को ही कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि अब हर जगह मुझे color ही डालना है खाली।
color नेम, और एक लेबल में भी आ रहा है color, और एक यहाँ पे आ रहा है color. बाकी तो मुझे नहीं लगता कुछ चेंज करने की जरूरत पड़ेगी। और एक हमें लेफ्ट नेविगेशन में भी चेंज करना पड़ेगा, तो वो आई गेस टॉप से आ रहा था हमारा, जहां तक मुझे ध्यान है। तो कूपन मास्टर ये बिल्कुल ठीक है, हम लोग इसे कॉपी करते हैं और जो प्रोडक्ट ऐड हो रहा है ना उसी के आसपास डाल देते हैं कैटेगरी वाले को भी, सॉरी color वाले को भी। तो प्रोडक्ट रिव्यू, रिव्यू के बाद यहां पे डाल देते हैं color मास्टर, सॉरी color, और ये हो गया हमारा color मास्टर। चलिए जी एक बार रीलोड करके देखते हैं। color मास्टर आ गया, जैसे क्लिक करा इधर पेज पे आए, इधर करा मैनेज color पे गए, हमने डाला रेड, सबमिट किया, चलिए color ऐड हो गया। अब अगर फिर से मैं रेड color डालूं आर ई डी, तो ये बोल देगा color ऑलरेडी एग्जिस्ट, और यहां पे अगर मैं ब्लैक कर दूं तो मेरा color ऐड हो जाएगा। चलिए एक बार स्टेटस भी देख लें, सब बराबर है। ये क्या हो गया, अच्छा शायद क्लिक नहीं हुआ था मेरा। और डिलीट अगर कर दूं, चलिए डिलीट भी मेरा हो रहा है। डेटाबेस की टेबल भी एक बार चेक कर लें, चलिए जी सब कुछ बराबर हमारा जा रहा है। color हो गया, इसी तरीके से size कर देते हैं, color को कर देते हैं बंद, size पे चलते हैं और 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 हम लोग क्या करें, टेबल का नाम तो इसको कॉपी करते हैं और इसकी जगह पे यहां कर देते हैं size, रिप्लेस और रिप्लेस रिप्लेस, और ये हो जाएगा size वाइज। चलिए जी नीचे आ जाते हैं, कैटेगरी size एड size, और यहां कर देते हैं मैनेज size. नीचे चलते हैं, इसकी जगह कर देते हैं size, और यहां भी कर देते हैं size. जो नीचे पेज का नाम है इसे चेंज कर देते हैं, मैनेज कैटेगरी होगा वो, इसको भी मैनेज size कर देते हैं। चलिए ये पेज हमारा इस बार बड़ी जल्दी हो गया। और इधर आ जाते हैं और इधर भी चेंज कर देते हैं। टेबल का नाम मैंने कॉपी करके रखा हुआ ऑलरेडी, size, और कहाँ गया भाई size, size एंड size. चलिए नीचे चलते हैं अभी, टेबल का नाम चेंज size, इनफैक्ट size को कॉपी कर लेता हूँ, size ज़्यादा हमारा यूज होगा तो काम थोड़ा सा इजी हो जाएगा। Size एंड size, Update size underscore master, इधर size और इधर size, insert into size underscore master, size size and size. नीचे आ जाते हैं, इधर थोड़ा चेंज होगा, size हमने बोला size, एंटर size, इधर भी size, इधर भी size और इधर भी size. चलिए जी, होप सो सारा अपडेट हो गया। एक हमें इधर नेविगेशन में भी डालना पड़ेगा, तो मैं color मास्टर के साथ साथ एक size मास्टर भी कर देता हूं। size size, चलिए जी रीलोड करते हैं, size मास्टर भी आ गया। अभी एक बार ऐड कर लेते हैं। तो size में एक्स डाला, अरे एरर आ गई, एरर आ गई मतलब अब देखिए अच्छा हो गया एरर आ गई मैं बोलता हूँ, क्योंकि बहुत लोगों के आपके इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं कि हम लोग जब कुछ करते हैं तो हमारे कोड में एरर आ जाती है, कैसे रिजॉल्व करें। बहुत बार मैंने आपको ये सब चीज़ें ऑलरेडी बताई हुई हैं। अब ये एरर के लिए एक मैंने डेडिकेटेड जो है वीडियो भी बनाया हुआ है, मैं एक बार पहले आपको वो भी दिखा देता हूँ कि अगर आप थोड़ा सा चैनल पे जाएंगे, चीज़ों को सर्च करेंगे ना, तो आपको सब ऑलरेडी मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पे हेडर्स डालेंगे तो देखिए ये मैंने पूरे का पूरा सॉल्यूशन भी डाला हुआ है। नॉर्मली अगर आपका कुछ प्रिंट रह जाता है तो ये एरर आती है। अब हुआ क्या होगा, यहाँ पे जरूर हमारी जो एसक्यूएल क्वेरी है उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हुई होगी। एक बार चलते हैं ऊपर, मैंने जो कॉपी पेस्ट करे थे ना उसमें कहीं पे दिक्कत आई होगी। तो हम लोगों ने बोला size मास्टर, size मिल रहा है क्या हमें? Size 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 S I Z E size master update, ये इधर आया, यहाँ पे कहीं पे इसे कुछ ना कुछ तो है मिल रहा होगा, जिस वजह से ये बेचारा जो रीडायरेक्ट करने की कोशिश कर रहा है ये नहीं कर पा रहा। तो सबसे अच्छा काम क्या है, रीडायरेक्ट के कोड को आप कमेंट आउट कर दो यहाँ पे और राइट क्लिक रीलोड एक बार फिर से करते हैं। तो यहाँ पे फिलहाल तो size एग्जिस्ट का एरर आ गया। तो एक बार मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ और दोबारा size पे चलता हूँ और एक नया size ऐड करता हूँ, लेट से एक्सेल। अच्छा ये देखिए इंसर्ट के टाइम पे जो size में शायद मेरा आ, अच्छा ऐड हो गया, पर जब वो रीडायरेक्ट हम लोग कर रहे हैं तो रीडायरेक्ट जो है हमारा कोड यहाँ पे नहीं हो रहा है। तो मैंने क्या बोला था आपको कि आपके कोड में जब कुछ कहीं पे प्रिंट या कहीं पे कुछ इस तरीके की चीजें होती हैं वो रह जाती हैं तो आपका ये रीडायरेक्ट यहाँ पे नहीं होता है। अब एक काम तो क्या कर सकते हैं कि इसकी जगह ये जो रीडायरेक्ट कर रहे हैं आप, ये इसकी जगह पे ये कोड यूज ना करके जावास्क्रिप्ट के थ्रू आप इसको रीडायरेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको पहले जावास्क्रिप्ट के थ्रू रीडायरेक्ट कैसे करना है वो भी बता देता हूँ एक बार को। तो उसके लिए एडमिन पैनल के अंदर हम लोगों ने एक फंक्शन की फाइल बनाई थी। यहां पे मैं एक फंक्शन बना लेता हूं रीडायरेक्ट के लिए। क्यों? क्योंकि वो रीडायरेक्ट वाला जो मेरा फंक्शन है वो मेरा और भी जगह पे हर जगह यूज हो जाए। तो मैं बोल सकता हूं फंक्शन, रीडायरेक्ट, और यहाँ पे मैं एज्यूम करता हूं कि मुझे यूआरएल मिलेगा और यहाँ पे मैं इसे रीडायरेक्ट कर दूंगा। अब जावास्क्रिप्ट के थ्रू रीडायरेक्ट करना है तो स्क्रिप्ट टैग चाहिए इस तरीके से। रीडायरेक्ट के लिए window dot location dot href और यहां डाल दीजिए आपका जो भी यूआरएल है। आप इसको उस पेज पे भी कर सकते थे, पर इससे फायदा क्या मिलेगा कि हमने फंक्शन बना लिया ना, तो अब हमारे पूरे के पूरे वेबसाइट पे ही एक्सेसिबल हो जाएगा हमारे लिए। इधर चलेंगे और रीडायरेक्ट के लिए मैं इसको यूज कर लेता हूं यहां पे और ये हटा देता हूं और इस तरीके से अब चलते हैं। तो एक सेकेंड, हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है। एक तो यहां भी रीडायरेक्ट में डाल देता हूं और एक ये नीचे की तरफ रीडायरेक्ट लगा हुआ है, इसमें भी ये डाल देता हूं। अब चलते हैं एक बार size में दोबारा हम लोग चेक करने। हम लोग आए, size में डाला मैंने XXL, देखिए बराबर रीडायरेक्ट हुआ। एडिट करने चलते हैं इसे और इसको मैं कर देता हूं एक्सेल। इसने बोल दिया कि एक्सेल जो है वो ऑलरेडी अवेलेबल है। इसको अगर मीडियम करके सबमिट करूंगा तो देखिए ये बराबर आपका जो है यहाँ पे रिप्लेस हो गया, चेंज हो गया। एडिट चल ही रहा है, एक्टिव डीएक्टिव भी चेक कर लेते हैं, चल ही रहा है। डिलीट के बटन पे क्लिक करेंगे तो चलिए डिलीट भी जो है हमारा यहाँ पे चल रहा है। हम मीनवाइल कुछ डेटा यहाँ पे डाल के रख लेते हैं जिससे कि भाई हमारा काम हो जो है वो इजी हो जाएगा जब हम इसे बनाने लगेंगे। स्मॉल आ गया, मीडियम आ गया, एक्सेल आ गया, सब कुछ ठीक है। और एक और डाल देते हैं, चलिए XXL। और जो color वाला सेक्शन था उसका भी एक मास्टर बना लेते हैं हम लोग। तो इसको मैं यहाँ पे डाल देता हूं ब्लैक। अरे देखिए यहाँ पे भी यही इश्यू आ रहा है, तो इसको कॉपी कर लेते हैं, इसको भी वहां डाल देते हैं। तो हमारा ये जो रीडायरेक्ट वाला प्रॉब्लम है सीधा सीधा आपका रिजॉल्व हो जाएगा। और दूसरी चीज जो मैंने आपको बोली थी कि अगर आपको एग्जैक्टली प्रॉब्लम प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, आपको देखना पड़ेगा कि आपके कोड में कहीं पे कोई स्पेस या कोई चीज ऐसी है जो प्रिंट रह गई हुई है, जिस वजह से आपके सामने ये दिक्कत आ रहा है। चलिए जी एक बार चलते हैं अभी और यहां डाल देते हैं हम पिंक, पिंक ऐड हो गया, ब्लैक ऐड हो गया, रेड ऐड हो गया, एक और डाल देते हैं। चलिए जी ये color हमारे ऐड हो गए। अच्छा एक चीज मुझे और रियलाइज हुई यहां पे। अब मुझे ये बताइए कि जब मैं size की यहाँ पे बात करता हूं तो size मैं फ्रंट एंड पे कैसे दिखाऊंगा? size नॉर्मली कैसे दिखाते हैं हम लोग कि सबसे पहले स्मॉल को दिखाना प्रेफर करेंगे, फिर मीडियम आएगा, फिर एक्स आएगा, फिर एक्सएल आएगा, फिर XXL आएगा। इस तरीके से आपका सीक्वेंस जो है चलेगा। पर सिलेक्ट की क्वेरी से फैच कैसे करेंगे?
अब अगर मैं अल्फाबेटिकली फैच करूँगा तो क्या होगा, मेरा A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S, पहले एम आएगा फिर एस आएगा। तो इसके लिए एक काम और करते हैं कि जो हमारा size वाला टेबल था ना, उसमें एक और कॉलम डालते हैं ऑर्डर बाई का, जिसके अकॉर्डिंग डेटा जो है हमारा फैच होके आएगा। तो मैं यहाँ चल देता हूँ, एक और कॉलम ऐड कर लेता हूँ ऑर्डर बाई, इंटीजर रखेंगे, ये आ गए। अब इसको हमें ऐड करना पड़ेगा size वाला हमारा जो सेक्शन था उसमें। तो मैं इधर चलता हूँ मैनेज में, यहाँ एक तो इसको खाली प्रिंट करा देता हूँ, कॉपी पेस्ट ऑर्डर बाई, और, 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 और इधर तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, इधर जरूरत है, यहाँ डाल देते हैं। तो size की एक रेप्ल-, एक और बना लेते हैं, कॉपी पेस्ट रेप्लिका टाइप, इसको बोल देते हैं ऑर्डर बाय। तो ऑर्डर बाय में हम लोग क्या करने वाले हैं कि वन टू थ्री फोर कुछ करके नंबर डालेंगे और उस नंबर के बेस पे हम लोग जो है फ्रंट एंड पे हमारा डेटा दिखाएँगे, जिससे कि अगर कभी भी हमें हमारी पोजीशन चेंज करनी होगी तो हमारे हाथ में रहेगा वो, जो पोजीशन चेंज करनी है वो ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, उससे हम लोग उसे चेंज कर पाएँगे। तो मैं सॉरी, इधर ऑर्डर बाय, इधर भी ऑर्डर बाय सिलेक्ट कर लिया हमने, सब कुछ ठीक है। एसक्यूएल क्वेरी में भी डाल देंगे, copy comma paste order by order by, इधर order by, sorry order by, और इधर भी ऑर्डर बाय। चलिए ये आ गया ऑर्डर बाय। अब एक फ्रंट एंड पे ऑर्डर बाय डाल देते हैं हम लोग, बस कैसे डालें, इसी की कॉपी कर लेते हैं एक, और टेक्स्ट ही रहेगा, एंटर ऑर्डर बाय और नेम ऑर्डर बाय, और जो डेटा आएगा वो भी ऑर्डर बाय आएगा, और यहाँ पे कर देते हैं ऑर्डर बाय। लेबल को भी चेंज कर देते हैं, कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। और मैं क्या करता हूँ कि इसकी जो डिफॉल्ट वैल्यू है ना वो जीरो डाल देता हूँ इस तरीके से। अब क्या होगा, ये आ गया आपके पास ऑर्डर बाय। अच्छा, थोड़ा ना टेबल का भी जो हमारा स्पेस थोड़ा सा ठीक करना पड़ेगा इधर, अ, एक दो तीन, इधर भी चेंज कर देते हैं ऑर्डर बाय, ऑर्डर बाय। अच्छा नीचे भी होगा फिर एक कुछ, नहीं नीचे नहीं है, ठीक है। चलिए जी रीलोड करेंगे, अभी सेट हो गया। अभी एक बार एडिट कर लेते हैं। इसका मैंने ऑर्डर कर दिया लेट से टू, स्मॉल का ऑर्डर कर दिया मैंने वन, इसका ऑर्डर कर दिया मैंने थ्री, इसका ऑर्डर कर दिया मैंने फोर, इसका ऑर्डर कर दिया मैंने फाइव। अब जब फ्रंट एंड पे मैं डेटा दिखाऊंगा तो ये ऑर्डर बाई के अकॉर्डिंग दिखा दूंगे। सबसे पहले आपका स्मॉल आ जाएगा, फिर मीडियम आ जाएगा, फिर एक्स आ गया, फिर एक्सएल आ गया, फिर डबल एक्सएल आ गया। इस तरीके से ऑर्डर वाइज जो size है वो हमारा फ्रंट एंड पे मैनेज हो जाएगा। color पे मैं कोई प्रेफरेंस नहीं रख रहा हूँ, color पे भी प्रेफरेंस रखना है तो आप रख सकते हैं। मैं क्या करूंगा, color को तो अल्फाबेटिकली अरेंज कर दूंगा। अगर यहाँ पे भी ऑर्डर बाई वाला क्लॉज आप लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो। तो यहाँ पे हमारा क्या हुआ कि जो हमारा मास्टर था वो जो है क्रिएट हो गया। अब अगला काम क्या करना पड़ेगा, फिर से एक डेटाबेस की टेबल बनानी पड़ेगी। अभी तक आपका जो सारा का सारा डेटा था, कौन सा, ये वाला एमआरपी, और एमआरपी प्राइस तो ठीक है, चलिए एक बार को या देख लेते हैं। अभी इसमें भी ना मल्टीपल कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। एक बार मैं चलता हूं इधर। अब क्या आपका एमआरपी और प्राइस size और color के बेस पे चेंज होगा? मे बी हो सकता है और मे बी नहीं हो सकता, डिपेंड करता है ये चीज, शायद हो शायद ना हो। और क्वांटिटी, क्वांटिटी तो डेफिनेटली डिपेंड करेगी आपकी एट्रीब्यूट पे, क्योंकि हो सकता है कि एक size और color के कॉम्बिनेशन पे आपके पास क्वांटिटी ना हो, किसी पे हो। तो हम लोग क्या करेंगे, अब एक सेपरेट टेबल बनाएंगे, MRP price quantity colour size को उसमें रखेंगे। अच्छा, एक चीज और भी हो सकती है यहाँ पे, हो सकता है कि आपके पास कोई प्रोडक्ट ऐसा हो जिसके अंदर color और size हो ही ना, तो भाई आप वो भी कर सकते हैं। अगर आपको color और size नहीं डालना तो आप उसे मत डालो, और अगर है मल्टीपल है तो आप उसको मल्टीपल ऐड कर दो। इसको हमें फ्रंट एंड पे वैलिडेट करना पड़ेगा। तो अगला काम हमारा क्या रहेगा, एडमिन पैनल का जो हमारा प्रोडक्ट वाला पेज था इसको सेट करना पड़ेगा। अब इसमें भी मल्टीपल चीजें होंगी, ऐड के टाइम पे भी डेटा आना चाहिए और जब हम नीचे से सिलेक्ट करते हैं वो टाइम पे जब डेटा डालेंगे तब भी हमारा वो प्रॉपर तरीके से जो है मैनेज होना चाहिए। तो वो सारी चीज़ों को हम लोग नेक्स्ट पार्ट में कर, हमारा डिस्कस करेंगे, किस तरीके से प्रोडक्ट का सेक्शन हम लोग यहाँ पे बनाएंगे। उसके बाद चलेंगे हम लोग हमारे फ्रंट एंड पे, क्योंकि फ्रंट एंड पे भी हमें आ, मैंने आपको बताया था पहले कार्ट पे, प्रोडक्ट के पेज पे, अंदर के पेज पे, और जब आप कोई किसी पर्टिकुलर color कॉम्बिनेशन को सिलेक्ट करते हो उसके बेस पे आपकी क्वांटिटी आएगी। मल्टीपल चीजें अभी आपको फ्रंट एंड पे भी उसके लिए करनी पड़ेगी, जिस वजह से बार-बार मैं आपको बोलता था कि आप मुझे थोड़ा टाइम दीजिए, लेके आएंगे वीडियो, पर थोड़ा सा टाइम मुझे अलाउ करिए उसके लिए। तो आज का वीडियो फ्रेंड्स हम लोग इतना ही रखते हैं। एक आपको हेड्सअप देने के लिए भी था कि चलिए हम लोग फिर से eCommerce को एक बार स्टार्ट कर रहे हैं। तो अब हम इसको एक बार जो हमारा ये टॉपिक है size और color वाला, एक बार इसको कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हम लोग फिर कुछ एक जावास्क्रिप्ट पे वापस जाएंगे, क्योंकि जावास्क्रिप्ट भी हमारा कोड लेवल पे हो चुका है, एडवांस और एक्मे स्क्रिप्ट जो है उनको हमें स्टार्ट करना है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो। पसंद आया अगर आपको तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं और आगे भी मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। Thank you.